शरीवराय कहां से चुनाव लडने की तैयारी कर रहे हैं, पूर्वी जमसितपूर, पश्चिमी जमसितपूर, कहां से चुनाव लड़ेंगे। रगवरदास के सक्रिय राजनिती में लोटने की खबर है, मतलब बहुत बार यह कहा जाता है कि वह एक चुनाव लडने के, और अगर वह पूर्वी जमसितपूर से चुनाव लड़ते हैं, तब भी सरीवराय उसी आकरामक्ता से वह मुकाबला करने जाएंगे। इसके बारे में निर्ड़े तो नितिस कुमार जी को और वाजपा के आला कमान को लेना है। दलिये डड़े और आपने रगवरदास को हरा दिया। रगवरदास चुनाव हरे और उसके बाद उन्होंने एक ऐलान किया कि मैं कसम खाता हूं कि मैं उन्हें वहां से हराऊंगा। जैसे एक जानूर होते हैं पूंश उसका खीचिये तो सिधा हैं छोड़ देजे, टेड़ा हो जाती है। जीते, बन्ना गुपता जीते, मंत्री बने, उसके बाद से आप उनके खिलाप और वो आपके खिलाप हमलावर हैं। नितिगत मुद्दों पर शुरू हुआ आरोप परत्यारोप से बात निजी हमलों तक पहुँची है। किसी महिला के साथ बातचीत का जारी हुआ था तो मैंने उसको सेयर किया था। मैंने मेरे सेयर करने के पहले सोलाग उसको और सेयर कर चोगे था। निसिकान दोविजी ने सेयर किया, उनका सेयर ही मेरे पास आया तो मैंने उसको भी सेयर कर दिया। तस्वीर आपकी उनकी आई थी वह पांच होते नजर आया विभावक तुल्य बताया मैंने हमेशा विभावक तुल्य बोलके उनको सम्मान दिया लेकिन वह हमेशा मेरे पीछे हाथ दोकर पड़ गए तो जे वरस्ती खड़ा होके कालिकम खितम उनके बाद पैर चुए और प आपको पता नहीं था यह तस्वीर होने वाली है नहीं नहीं मैंनों से ही कहा कि आज पैर कर रहे हैं और कल पैर खिछिएगा और इसवक्त हमारे साथ वर्यनेता सरुराए है जो जार्खंड की राजनिती में पितामः की संग्याजिने दी जाती है जो समझते हैं पूरे जार्खंड को सियासत को और इनकी खुद की राजनिक्ती की यात्रा जो है 2019 के विधान सबार चुनाव के बाद से किसी रोलर कोस की भी बात चल रही थी और दो सीटें जहां पर पहले ये जमसेदपूर पस्चिमी से चुनाव लड़ते रहे पिछली बार जमसेदपूर पूरवी से तातकालीन मुख्य मंत्री रगवर्दास को हराया इन तमाम मसलों पर बातचीत करेंगे और पूरे सियासत को किस तरह से अभी के सेनारियों में समझ रहें वो भी जानेंगे सर बहुत स्वागत है आपका सरी राय कहां से चुनाव लड़ने की तयारी कर रहे हैं पूर्वी जमसेदपूर पस्चिमी जमसेदपूर कहां से चुनाव लड़ेंगे मैं तो भी पुर्वी जमसेतुर का विधायक हूँ और पुर्वी जमसेतुर की जनता के लिए ही काम करता हूँ. तो ये काम तो अमरा चल रहा है. जब मैंने हाँ पांच साल तक काम किया है तो मैं तो यही से चुनाव लगना चाहूँगा. इसके बारे मेरे मन में कुई विधा नहीं है. जमसेतुर कुर्वी ही अगले चुनाव में मेरी कंसिच्विंसी होगी. मैं यहां से ही चुनाव लगना है. तो ये जड़्यू परत्यासी के तौर पर आप चुनावी मैदान में होंगे या कोई और कदम है? कि जनता दल्यू का रास्ची अस्तर पर भारती जनता पाटी के साथ के इंडिये के साथ पिड़बंधन है, ताल्मिन है. यहां जनता दल्यू लड़ेगा तो इंडिये फोल्डर में ही लड़ेगा. इसलिए मैं उमिद्वार इंडिये का ही रहूँगा और जहां तक मुझे अभी तक आभास मिला है कि अगास्ची अनेता हैं, भारती जनता पाटी के और जनता दल्यू के, यह बात करेंगे इसके बारे में, कि आगे की सूरत क्या होगी, किस तरह की होगी, इसलिए इसके बा जेडिवा अपने ज्वाइन किया, तो क्या आप इस स्वरेंज के साथ इस आसवासन के साथ शामिल हुए कि मैं जमसेदपूर पूरवी से ही चुनाव मुझे लड़ाए जाएगा, तो मैं पार्टी में आ रहा हूँ अपने के साथ, नि कोई इसमें आसवासन नहीं है, नित जर नौ में जो मैं चुनाव हार गया था, तब भी उन्होंने मुझे कहा था कि आप भीहार आजाएए, मेरे साथ आजाएए, आपको मैं में मिलसी बना देता हूँ, राष्वान भेज देता हूँ, मंध्री बना दूँगा, मैंने मुझे यही निवेदन किया था, यब मैं कोई बात मानते ही नहीं, तो आपको वही बार में कहता हूँ, आप बताएए आपने क्या कहा है और मैंने नहीं माना आगे जो कदम है, यह निश्या करने का जिम्मधारी में आपके ऊपर छोड़ता हूँ आपको जब उचीत लगेगा, जो उचीत लगाएगा मेरे बारे मे तो एक दिन मैंने देखा कि उनके कालजिकारी धर्च ने गोषना कर दिया, तो इसकी प्रूम इतना ही है, इसमें कहीं से कोई असवासन, कुछ नहीं है, एक मित्र का एक मित्र के साथ जो समंध है, उसके आदहार पर उन्होंने गोषना कि मेजन्दा दियू में आ गया, और मै दो बातें हैं जो बहुत जरूरी है चर्चा करनी, कि 2019 में जब आप चुनाव लड़े, राष्टे मुद्दा बना, क्योंकि आप निर्दलिये लड़े और आपने रगवरदास को हरा दिया, रगवरदास चुनाव हरे और उसके बाद उन्होंने एक ऐलान किया, कि मैं कसम खाता हूं कि मैं उन्हें वहां से हराऊंगा, हलांकि वो ओडिसा के राज्यपाल हैं, पर जारकंड की सियासत में अक्सर ये चर्चा हो रही और अब भी है, कि उनकी इक्षा है कि वो सक्रिय राजनीती में लोटेंगे जारकंड के और जारकंड के दौरे वे बराबर करते ह तो क्या इन संभावनाओं को लेकर सर्यूराय थोड़े से ज़्यादा आत्मिस्वासी हो जाते हैं कि वही जो प्रतिद्वंदी हो सामने आ रहा है या थोड़ी सी आसंका रहती की चीज़ें बदल सकती है इस पार आपने एक अच्छा सवाल पूछा है, थोड़ा अपको इ सत्रक हो गया था दिल्ली प्धान मंदी से मैंने कहा था कि मैं इस काइबिट में नहीं रहना चाहता हूं और आपके पास इसलिए आया हूं कि रगवदास जी मुझे मंत्री नहीं बरना चाहते थे आप लोगों ने आला कमान ने मंत्री बनवाया तो मैं वहां से इस्तिफा काया तो परवरी के अंतिम सब्ता में मैं दिल्ली गया था अमीत साजी से मेरा भेट नहीं हो पाई लिकर रख दिया मैंने सारे निताओं से बात कोई और मैंने ये कहा कि भई मुखमंत्री का अगर ये दवाव है कि मुझे टिकट नहीं देंगे तो मेरा जो अनुभव है पानी आती है तो ऐसी इस्तिती में आप मुझे बता दीजिए पार्टी मुझे टिकट नहीं देगी अभी बता दे मैं ही प्रेस के साथियों को बुलाऊंगा और कह दूँगा कि हमें चुनाओं नहीं लड़ना चाहता है बात होई कि नहीं नहीं ऐसा कैसे होगा आप नहीं कि पार्लमेंटी बोड़ की मीटिंग थी उसके पहले वाली साम को मैं राज्नाथ सिंख्या गया राज्नाथ इसे मैं ने अस्तिति एंग ऑप अर बाचनिंग की यह ल्यगा आप ने भी कर्णिस पर्ट है कि उसी हई सितिति पार्टी की मेरा इसाप में से aunग्रोंगा और मे में इन सारी बातों को कहा अनेकों गवा हैं उने कहा नतिजा हुआ कि मेरे सीट पर उमिद्वार की घोष्णा पेंडिंग होई दूसरी बाइठक होई मैं नड़ा जी को फोन किया पटना में रहते थे बड़ी बच्पन से उनों के साथ थे उनसे ही मैंने कहा उसमें भी पेंडिंग रह गया चौथी लिस्ट में भी पेंडिंग रह गया और एक दिन बाद नॉमिनेशन की तीधी कतम हो रही है तब मुझे लगा कि लो मेरे साथ चल चल कर रहे हैं और तब मैंने एलान किया उसी साम को सन्यवार का दिन था सुमवार को लास्डे नॉमिनेशन था कि अब मैं जमसे दूर पुरवी से रहुवार दाशिये कि लाब चुनाव लड़ने की मुझे कह दिया होता है कि आपको टिकट नहीं देंगे तो अराम से एक जिसको कहा है था कि समान जनक विदाई हो जाती है हो जाती मैं चुनाव नहीं लड़ता पार्टी के थाम करता त इसलिए हर बार आती है कि मैंने बीजेपी छोड़ दिया यह कोई गलत नहीं है बीजेपी छोड़ा तभी चुनाव रड़ा मैं उसकी प्रिस भूम यह थी और जब मैं उस छेत्र में गया 15 दिन का समय बचा था में कोई तैयारी नहीं थी वहां का वोटर लिस भी मैंने दे कि मैं एक मुकंत्री को हरा दिया क्योंकि मैं इस्तितियों का आकलन बिल्कुल वस्तू पर रखरता हूं तो यह इस्तिती थी मेरे चुनाव लड़ने की और चुनाव जीतने की और तब से मैं अब तक उस छेतर में सक्रिया हूं जम से दूर पूर्वी छेतर में पिछले हैं महामने लागू कराया और दो साल तो कोरुणा में चले गए समय कम मिला फिर भी मैं सबूत के साथ यह करता हूं कि इतना काम मैंने किया है धाई साल में कोरुणा के बाद उतना काम पिछले 25-30 करसों में उस्यते में नहीं हुआ है इसलिए अभी भी मैं वहां का विदाय होता इसके बाद एक बात आप कह रहे हैं कि मुझे आशंका होने लगी थी कि टिकट काट दिया जाएगा और इसलिए मैं पार्टी नेत्रितु के सामने ये बात रख रहा था एक ऐसे वेक्ति के बारे में जिसके बारे में ये कहा जाता है कि उन्होंने जहरकर्ण में बीज में लगों से ये परिस्थितियां बने लगें? में आपने विभाग में मैंने भारत सरकार के व्रप։ काज्रम से शक्राज्च को करें आप आठे काम किया शंक सिवतियों मुख्यमंतरी रहते हैं रगवर्दास और पार्टी के बड़े नेता रहते हैं मतलब वह असाहमती स्विकार नहीं कर रहे थे जाहिए किसी की दिए के बारे में बाहर जो धाना है ना अंदर में अलग इस्तिति रहती है का सामोहिक दाई तो होता है कोई नीड़े आप उसके पच्छिधर नहीं है खुझ आता है पाप यह नहीं कह सकते हैं कि मैं इसको नहीं मानता हूं तो यह इस्तिति आती है इसलिए के भीतर जो कह लिए बाहर में आपको चुक रहना पड़ता है असामती थी और मैं तो खूलकर कहता था असामती के स्वर को समान दिया जाना चाहिए हर वेक्ति हमसे असामत होने के लिए सोतंतर है जिस बिंदु पर असामत है में बैठकर ब और अगुबरदाशी ने कई बड़े-बड़े काज कम किया थे मोमेंटम जारकरन और कई चीज़े किया था बड़ी प्रचार करया था अपना उस पर भी मेरी सहमती नहीं रहती थी ऐसे इसकी लिवलप्मेंट में नौक्रियां देने की बात थी ने खूलकर कहा था कि यह सम 2017 को समय लेकर कुधान मंतिजी से मिला और उनसे कहा कि मुझे कैबिट में हर मीटिंग में सर्मिंदगी उठानी पड़ती है मैं चाहता हूं मुपत हो जाओं उन्होंने मुझे कहा कि कैबने छोड़ने के बारे तो सपने में भी नहीं सोचना चाहिए मैं अमीद भाई से बा राची रहूंगा थीन दिन के लिए मैं सारी चीज़ों का निप्णाना करूंगा राची आये बहुत थर तक निप्णारा किया उन्होंने मुझे दिसंबर आते आते जैसे एक जानूर होती है पूंश उसका खीचिये तो सिधा चोड़ देजे टिड़ा हो जाती है दिसंब और 18 के ही साल में ज्यादा तल्खी हुई और मेरी मेरा अनुभव भी है कि कहीं भी मुख्मंत्री को इस्टैंड लेता है पार्टी के आला कमान उसी को मात को देता है एक तो उनका लगातार लाइफ कॉंटाइट रहता है मुख्मंत्री का अला कमान से वो उतना हमलों का नह करता था इसलिए मैंने कहा था मुझे टिकट नहीं दीजिएगा मैं जानता हूं आप मुझे पहले बता दीजिए मैं अपने अस्तर पर ही घोशना कर दूगा इस तरह का घटना करम बता रहे हैं उससे साइध ऐसा लगता है कि आप अब बर्त्यक चुरूब से कहना चाह रह अब यह तो नहीं कहूंगा कि मैरे कारण ऐसा हुआ पर इस हीतिया कई तरह की होती हैं जिसके चलते घटनाएं घटते हैं नीडे होते हैं अब जनता कि मन में कुछ बैठ किया जैसे स्यंटी एस्पीटी की बात है तो हजार पंदरह सोलर तक यहां के जो आदिवासी समुदाय के लोग हैं उनके मन में क्रिशियन नन क्रिशियन की बात आ गई थी क्योंकि जो इसाई समुदाय आदिवासी हों में मुसी से 7% 8% और नौक्रियों में उसकी सवागिता 90% से उपर है तो यह बात आ रही थी कि वह जो इसाई नहीं है आदिवासी उनको पढ़ाई में उनके स्वास्त में उनको नौक्री मिलने में भेदा हो है तो एक अलग इस्तिती बन रही थी यह भाजपा के लिए बहुत बहुत बहतर इस्तिती होती है मगर अगवर दासी ने इस मीच में अध्यादेश लागू करा दिया सी एंटी एस्पीटी एक में परिवरतन करने के लिए और मैं उस समय संसलिय कार्ज मंतरी था मुझे इस भई राजपाल के हाँ तो मुझे सद्मा लगा सबाद मैं इस पर नहीं रहाँ गांगा इस पर दिया क्योंकि जो ही नीडे होते चीज की जयंखरी रहने चाहिए जहेए प्रचपक्ष का नेता मुझे सरकार के नीडे के बारे में बताता है तो समझे कितनी सर्मिंद्धी उ बात होई, मैं उसकी कितना अच्छा था, कितना नहीं थायर पर नहीं जाओंगा, मगर आदिवासी समुदाएं में एक मेसिज गया, यह लोग हमारी जमीन चीनना चाह रहे हैं, हमारे जमीन के कानून को बदल के, और हमारी जमीन चीन लेंगे, फिर सब के सब इकठा होगे, औ तब से अब तक भारती जन्ता पार्टी की जमीन अभी तक अधिवासी धरातल पर खड़ा नहीं हो पाई है, तो ऐसे भी कई नेंडे हुए, और हम जब रहते हैं, मैं हमेसा ही कहता था, कि जब हम लोग पत्पर हैं, हम जो कहते हैं, अखबार चापते हैं उसको, अंत्री है मुख्यमंत्री हैं, अपनी होडिक लाते हैं, कट आउट लगाते हैं, अपनी ही खबर को अखबार में अपने ही पढ़े कर हम खूस होते हैं, वही मेरा बड़ी प्रचार हो रहा है, और मेरे बादे बड़ी अच्छा हो रहा है, यह स्थिती बन गई थी उसकार्ण में, इस किनार है वो सब आप रगवरदास के का नाम लेकर ही किनार है चाहिए वो फॉसल प्रसिक्षन के आधार पर नौकलिया देने की बात हो मुमेंटम जारखंड हो सिंटी स्पिटी को बदलाव को लेकर अध्यादेश हो तो आपको लगता है कि रगवरदास के मुख्यमंत्री रह कि आध्यासी समq आख है ऐगाया कोई भी समदाख है जहां भावनात्म के बातें आती है तो उस पर वह तरक भी तरक नहीं सुनना चाहता है आध्यासी समदाख है तो जादा समयज अनसील है मैं ने हमेसा कहा है कि देखी हम लोग अच्छा काम करते हैं आप अधिवासी समाज में रसलेस के लोग और लोग बहुं सारा काम करते हैं भीड आलेस से लेके अस्पताल खुरते हैं सब खुरते हैं तो वो forever ही अनुह कहता है कि बड़ी अच्छा आदनी है तो अच्छा और अपना का जो दो दिस्टिकोंड है समधायका जब तक इसमें आप तालमेल नहीं बिठाएंगे कि हमारे भीतर उसके अपने लोग भी दिखाई पड़ने चाहिए और उनको ऐसे ही प्रमुक्ता मिलनी चाहिए तब आपके साथ जुड़ेगा नहीं तब अच् जमसेदपूर से चुनाव लड़ते हैं तब भी सर्यूराय उसी अकरामक्ता से वह मुकाबला करने जाएंगे या फिर सोचेंगे कि यह अगर मैं वह चुनाव लड़ता हूं रगवरदास के खिलाब एक मीडिया में बज क्रियेट होगा मनोवेग्यानिक दवाब भी होगा उस जीद को दोहराने की या फिर वो जमसेदपूर पस्चिमी की तरफ सिफ्ट करेंगे कि छोड़िये उस विबाद को पीछे रहने देते हैं मैंने मैंने जवाब है निती शुमार जी पर सब कुछ छोड़ दिया है तो आदमी वच्छन देता है तो उसका परनभी करता है तो इसके बाड़े में निndडे तो निती सुमार जी और भाजपा के आला कमान्द को लेना है वह जो निर्ने लेंगे, वो निर्ने तो मुझे मानना परेगा मगर जो मेरे सिटिंग सीट है तो एक सीटिंग गेटिंग का फर्मूला होता है सिटिंग सीट पर कोई मुझे आइस्तित नहीं करना चाहेगा इसलिए जो यहां से चुनाव लड़ना चाहता है नहीं सलाद होंगा कि जम्सेतपुर पर्ष्यमोही सीफ्ट कर जाए। तो डगवादास को यह सला है। और लड़ेगे की नहीं लेंगा राजपाल है। और राजपाल के बारे में कुछ ऐसी बात कहना सान में गुस्ताकी होती है। इसे राजपाल के फद्पर हैं, मैं कुछ हैसा नहीं उनके बारे में कहूंगा, कि राजपाल के पत्री घर्मा भटे, कोई भी कहता हूं, एक स्वाइजेट, बारती जनता पार्टी को लगता होगा, कि वह कुर्व किसी चुनाव रहे है, केंड़ेट कोई भी हो सकता है, तो म बात से आप उनके खिलाप और वो आपके खिलाप हमलावर है, नितिगत मुद्वों पर शुरू हुआ आरोप परत्यारोप से बात नीजी हमलों तक पहुची और अब भी हाली में स्वास्त विभाग की तरफ से केस आप पर वो कुरोना में प्रोचान राशी घोटाला को ल एक बार कोई प्रेस का ही काजिसम था, गोवा हम लो जा रहे थे तो रांची अर्पोट पर विए उन से मेट हुई, तो हमेशा ही करते थे आप पश्चीम तो नहीं आएगा ना, मैं हमेशा नहीं करता था कि मैं पुरव से ही चुनाव लगा, बगर पश्चीम में इतने इतने से में ब्रत में लिया, कि मैं पश्चीम से भी आ सकता हूं, इसलिए उन्होंने आरब में ऑार्म किया मेरे विबवद में कहना, और मैंने, उनके बीसे में जो कहा, वो सवास्तवी वाग में जो हो रहा है। मैंने जितना कहा है, वो मुश्रित से 10 प्रतिस्द हो एस मुख्मंत्री को दोसी मानता हूं, एकर सबूत के साथ मैंने सवाल उठाए हैं, बिजानसवार के बाहर परमार दिये हैं, इस स्पीकर तक ने कहा है कि जाच होनी चाहिए, उसके बारे में ये सरकार जाच है नहीं करा है, इसका मतलब कि पीछे से मुख्मंत्री का अपको सहन ह इनको और उन्होंने जो भी वेक्तियत हमले हमारे उपर किये, मैंने कुई वेक्तियत हमला नहीं किया, एक उनके बारे में, किसी महिला के साथ बातचीत का जारी हुआ था, आप सोसल मेडिया में आथा, तो मैंने उसको सेयर किया था, मैंने मेरे सेयर करने के पहले, 16 लोग उसको और सेहर कर जो करते हैं, निसेकान दूबिजी ने सेहर किया, उनका सेहरी मेरे पास आया, तो मैंने उसको भी सेहर कर दिया, इसके बारे भी उन्होंने मुकदमा किया है, मुकदमा जहां का तहां बैठा है, उन्होंने एक नहीं, तीन या चार मुकदमे मेरे उपर कराए मानहानी केस दर्ज कराया, इनुने उनके आफिस से कागज निकल के मैंने उनके मानहानी किया है, अब दो साल से जादा हो गवाहई दिना क्या जाते हैं, आपको तो केस लड़ना चाहे है, मैं तो नहीं तुछ स moments का में जो वकील है, उनके कई यस अंदर सभी सवाल पुछेंगे, बताना पड़ेगा कि भाई आपकी जो, आपका जो मान है, वो कितना है, कितने का है, या बिलकुल नहीं है, तो वो जा नहीं रहे हैं, उन्होंने एक F.I.R. ख़या, अब उस F.I.R. में, जब F.I.R. गया, पहले मेरा नाम नहीं था, बाद में दुबारा उन्ह सेटी से लिखवाया, कि भूल बस उनका नाम छूट गया है, वो नाम जुड़ा, जब ये कागज गया कोट में, तो एक और F.I.R. करया उन्होंने, कि जो कागज कोट में प्रस्तूत किया गया, उसमें अव्यूत के नाम पर वाइटनर लगा हुआ है, तो वाइटनर गया है तो थाना लगाया होगा या पर दूसरा मुगदमा है, एक और तीरे मुगदमे की तैयारि नहीं हो पारे हैं, प्रस्चिमे में आने के लिए, उनने एक तस्वीर आपकी आई थी, वो पासहए हैर शुटे नजरा बदा अ कि अधा अधिन नके eigentlich SEC प 우리는 के में थिंग पाव अ तुल्य बोलके उनको सम्मान दिया लेकिन वह हमेशा मेरे पीछे हाथ दोकर पड़ गए उन्होंने व्यक्ति गई उन्होंने व्यक्ति गई तस्वीर खिची गई एक बंगाल कलब का प्रोग्राम था वह जब रस्ती खड़ा होके कालिकम खितम उनके बाद पैर चुए और प वो क्या मेसेज देना चाह रहे थे आप देखेंगे ऐसे करके वो फोटो की जा रहे हैं और अपने उनकाइक मेरा फोटो कीचे आपको मगर स्वास्ति विभाग में कुछ भी गड़बड होता है एम जीम में उन्होंने एक अपना प्रतिनीती बठा कर रखा है पिछले चार साल से जो सुबर टेनेंट के ठीक सामने उतना ही बड़े कमरे में उफिस बनाया हुआ है तो इम जीम में कोई घबड़ी होती है तो को जिमधार ठारा जाए तो काम नहीं करने देते हैं लोग सुबर टेनन को सही तरीके से स्वास्ति दवाग में जो दवाइं खरीदी गई कि नानी को मूश हो जाएगा तब हम तरह करें इसके बारे में ज्यादा कहने से युरत वहीं पैदा होती है और इसी नहीं को कोट करके लोग जनता दलीव और भारती जनता पार्टी मिले गए तो अभी से ऐसा ऐसा कर रहें तो अभी तुम्हें इतना ही कर रहा हूं कि मैंन अपना सारा निर्णे निति सुमार जी के उपर छोड़ दिया है उनको तय करना है कि मेरा भविस में क्या हो बीच में लोगसभा चुनाओं के समय से एक चर्चा यह आई कि सर्यूराय प्रयास कर रहे हैं या उदर से भी कुछ नेता कोसिस कर रहे हैं कि सर्यूराय बीजेप चले गए राज्यपाल बनके बावलाल मरांडी ने प्रदेश का नेतिरुत समाल लिया और पूरी बीजेपी बदली सी है थोड़ी सी तो क्या बात नहीं बन पाई और आखरी विकल्ब के तौर पर आप अपने पार्टी बनाई थी आप जड़ियू में तो आपने पार्टी का विड़ाइ भी कर दिया कि भार्टी बनी तो मेरी पाटी नहीं थी मैं दली विधायक था कोई जड़िया अपने पाटी नहीं बना सकता है एक पार्टी बनी उन्हें मुझे संदक्षक बनाया और ऑप्र आज भी काम कर रही है आग जनता देल्यू में मैं गया हूँ और भारतिय जंदन तो मुर्चा भी खड़ा है, यह दोनों ही मिरे लिए समर्थन है, इसलिए ऐसा नहीं कि मैंने अपनी पार्टी को छोड़ के जंदन दे मुझे वीजवाइन के नियुगाई। और मैंने भी बीजेपी के किसी प्रदेश या रास्रस्तर के निता से इसके बारे में मैंने बात नहीं किया। करते रहे जो ऐसे लगा कि एक बड़ा भाई चोटे भाई को डाट रहा है तो ऐसा लगा को सिस बीच में प्रदेश नित्रित में चाहे वो अमर बावरी हूं बावुलाल मरांडी हूं इनसे कोई बातचीत नहीं हो पाई आपकी आप मेरे भाषन देखेंगे सवाल देखेंग तो उस समय का देखेंगे मैंने ट्वीटर पर भी लिखा था जब हैमन सोरेन को कोशी सो रही थी लपिटने की यो पथल घोटाला था वहां का उस समय मैंने कहा था कि पथल घोटाले में एडी एक सीमा से आगे नहीं जा सकती है क्योंकि उसमें जो उसका चार्शिट दाखि किया गया उसमें लिखा है कि हमन सोरेन के कार्श काल में 220-2022 तक इतना लाक टन पत्थर का वैद खनन और परिवान हुआ है उसी में दिया गया था कि 2015 से 19 तक इससे पांच गुना वैद खनन और परिवान हुआ है तो मैंने कि चाशिट में यह दोनों है इस चाशिट को एक सिमा से आगे झानी लगा सकती है हमन सोरेनिस में फंसेंगे तो रगवरदाश जी हम के सरकार में वा आऊ है उसमें होंगया सराभगुटाले में हो गया यह जिसमें पूजा सिंगल पर चासिट दाखिल हुआ, चासिट में ही लिखा हुआ है, कि रगवर्दास ची के समय मुप्रमत्री के नाते उन्होंने पूजा सिंगल को क्लीन चीट दे दिया था, और जिस मामले में क्लीन चीट दिया था, उसी मामले में एडी ने उनको जेल में रखा है और आरोपत्र दाखिल किया है, तो मैंने कहा था है कि इसमें भी एक सीमा से आगे नहीं आ सकते हैं, सराब घुटाले में, जो एक भोर्सिंग जादो उस समय कमिस्नर्स है, सराब के, वो और गोड़ा थाने में बैठे रहे, प्रेम प्रगास ये किला पे फायार कराने के लिए और अंत में थानेदार उनको कह दिया है कि हम नहीं कर सकते हैं, कहीं उपर से फोन आया है, तो ये तीनो चारो घटनाओं को मैं समरांतर उठाता था, इससे ठीक है, हमन सुरेन को लगता है, उनके लिए एक सील मिल रहा है, गर मैं तो बात सही कर रहा था, दो रगभर दाच कर रहा है, और लगता था कि मैं हमन सुरेन को प्रोटेक्ट कर रहा हूं, जो कि मैं सही बात करता था, हाँ, यही बात की, कई बार लगा कि आप हमन सरकार पर हम लावा रहे हैं, कभी आप बचाओ कर रहे हैं, मैंने यह जरूर कहा हमेसा, खुले आम कहा, आज इंट्यू हो कर रहा है, वैसे इंट्यू में भी कहा, कि मैं जब आठ्वी कच्छा में पढ़ता था, तब से मैं राश्य स्वंस्योग संगर के संपरक में आया, और मैट्रिक पास करने तक मैं अपनी गाहों की साखा का मोख सिख्षक था, उसके बाद विदार्थी परिस्द में काम किया के साथ नहीं हूँ, तो ये कहूं कि ये सिधान्त भी ठीक नहीं है, ऐसा नहीं है, मेरे सिधान्त राजन्ती, सिधान्त बिशार आज भी होई है, जो संगर परिवार के बिशार है, बाजपा से अलग हो जाने कारण मैंने अपना बिशार यों बदल दिया, ऐसा नहीं है, अ लोग संकेत लेते थे मेरे भारती जंता में ने किसी के पास प्रताव लेकर जाने का प्रयाश गया और भारती जंता पार्टी किसी नेठा ने मुझ से इस बारे बात किया अभी चरचा इसलिए भारते यनता पाटी को लेकर है और आप मतलब उसके ही परियन नेताओं में शुमार रहे चंपाई सोरेन जो हाट को धार्खन नुक्ति मोर्चा के नेता गुरुजी के सिस्से रहे चंपाई सोरेन जो अपने आपको गुरुजी का सिस्से बताते रहे तो दो बड़े नेता एक राजनतिक घटना करम होता है दोनों च जैसे विदायक थे जार्खन मुक्ति मोर्चा के वायत है हेमलाल मूर्मु वायत है और निशी दस्तर के कई लोग आते रहे हैं क्योंकि एक हमनों के से मेरा निटी थी कि भाई संथाल में अकुलान में भारती जनता पार्टी सीधे आधिवासी छित्रों में अपना पार्टी के समर्तन का है दोनों में आकर जीत जाएं कई जगह पर जीते भी लोग तो यह टाइसीट रहनीती थी उसके तहत लाए ज़ा था चंपाई सोरे और लगून लोविन हैंब्रम के साथ यह चीज नहीं लागू होती है कि दोनों स्थापीत नेता रहे हैं और दोनों जारखंड मुक्ति मुचा के बिशारों के पहरेदार रहे हैं विधानसमा भी आगे एक से बढ़कर यह बात ही बूलते रहे हैं तो इनकी बात अलग है मैं इसको बांता हूं एक सब धमनों के हां संगठन में आता था प्रोग्रेसिव अनफोल्डमेंट समय के साथ साथ हमा यह मतलता है कि इसी को हमले अपने संग के कार्कुर में अधाण में सम्झाते थे कि हमारे दादा जीने साइक्ल खरीदी थी साइकल खरिदने के बाद कई परियोड़तन हो गए उसका रीम बदल गया शाज हैंडील बदल गया घंटी बदल गई सारी साइकल के दो पाध पू कर रहते हैं या नहीं रहते हैं तो समय बताएगा मगर यह सतत प्रयास का ही हिस्सा है कि ऐसे लोग भाती जनता पाटी में आरे हैं मेरे लिए कोई अजूबा नहीं है क्या मतलब आप यह कह रहे हैं कि पहले अर्जुन मुंडा और बाकी निताओं की बात की सीता सोरेन लोग सभा में आई हार गई चुनाओं आपको लगता है कि चंपाई वही असर डाल पाएंगे जो अपिक्षा बीजेपी कर रही है उससे या नहीं अगर होगा तो ऐसा इसकी पहले मुनोबयानिक असर डालने वाली भी घटना है यह मंत सोरेन जिसकती से उपर जा रहे थे अज भी उनके फूल पेज के विग्यापन निकलते हैं मगर उनके विरोधियों में जैसा दासत था या उनके समर्थों में जैसा उत्साह था यह मुनोबयानिक असर हुआ है कि यह हो गया तो क्या-κया हो सकता है इसा तो वोट के टरम में जो बदला हो गा वो अपनी जगह पर हो गा एक असर इसका हुआ है भारती जन्ता दो मेने से भी कमका बच गया है, आप हेमन सॉरेन के काम का आच को कि आप निर्दल्य बिधायक रहे हैं और सदन में बैठे निर्दल्य बिधायक के तौर पर, तठस्त जवाब कि किस पूरा पांच साल का जो कारिकाल रहा हेमन सॉरेन का, कैसे देखते हैं आप कितना हमें लेके एपॉइंटमेंट लेके वन्टू उन से बात किया हूँ चूंकि वो बाते हम दोनों के बीच की रही हैं इसलिए मैं सेखी बगारने के लिए उनके बारे में बाहर कहूं तो ठीक नहीं होगा मैं मानता हूं कि हमन सुरें सालीन नेता हैं रिस्पेक्ट देना जानत भाजपा ने भी रोथ किया इसके टाइमिंग को लेकर सवाल उठ रहे हैं मैं आई हो सकता है टाइमिंग कोई भी हो मगर इस जोजना से लाब तो जनता को ही मिलेगा ना ऐसा तो नहीं है कि शुनाओ को जोजना बंद हो जाएगी यह जारी रहेगी कोई भी सरकार आएगी भाजपा है इस जोजना को बंद तो नहीं कर सकती है इसमें सुधार कर सकती है हजार के बदे दो हजार कर सकती है चार जार कर सकती है तो यह काम अच्छा किया इसलिए मैंने अपने छित्र में अलग से तीस हजार फॉर्म छपवा के फ्री में लोगों को दिया और मैंने प् हिसा है मगर जो उनसे गल्तियां हुई है कि रहुवर्दाज़ी की सरकार में राजबाला बर्मा के नियंत्रण में जो वीचौलियों का समूव काम कर रहा था वही समूव पूरा साजों समान के साथ हिमन्जी के साथ चला है इस बारे मैंने उनसे कहा था कि वह ये सासन परस्याप का नियंत्रण खटेगा मैं जो साफ साफ कहा था और भी दो बार के बाचीत में कई बाते में उनको खा था जो कहना ठीक नहीं है तो मुझे जो उचित लगा मैं उनको बताता था मेरे समंद उनके साथ मैं भी उनकी बेक्तियत रूप से इज़त करता हूं व कठिन गलत काम को रोखना उससे और अधिक खतिन हो गया है क्या कि इसलिए उनके मंत्री हो और हो यह आधिकारी हो या उनका जो भीतर का को ट्री हो हो कि कर रहिए रहे हैं उसका नतीजह करते हैं डेलेवरी चेन का न्यान का अंतिम हिस्ता होता है । डाक्टर है, मास्टर है, वीडियो है, सीओ है, सिख्षाई भार का इंस्पेक्टर है, यह अंतिम प्रसासन की सिणी होते हैं, जनता से जुड़े होते हैं, जब यह सारे काम पैसा लेकर ही करने लगेंगे, तो आप लाख महियां जो जुना कभी आपन निकलवा लीजिए, प् यह अपनी विरासत को ध्यान में रखते हुए, एक प्रगतिसील रास्ता अपनाएंगे, जिससे अंता जारखंड के नौजवानों का भला होगा, वो नहीं हो पाना, सबसे अधी कचोड़ता है, यह भेमन सुर्ण नहीं कर पाये, तो आगे आने वाले कोई लोग कर यह बड़ी मुश्किल है, आखरी सवाल, चुकि जेडियो जो है बीजेपी के साथ मिलके अंडियो फोल्डर के तौर पर चुनाव लड़ रही है, आप टिकट की उम्मीद कर रहे हैं, और आप जैसा कह रहे हैं कि हम मुझे वो भरोसा असवासन दिया भी गया है, आपको न मन से दिल से प्रचार करेंगे, उनको कहा जाएगा, बोला जाएगा, अब मुझे कुछ कहेगा तो जरूर करूंगा, 2019 के चुनाव में मैं चुनाव जीत किया, हमन सुरने उसे खुद कहा, कि आप दूंका में आकर चार दिन बैठ जाएए, सीता सुरन के जामा में चले तो जिससे जो समझोता रहता है, बर मुझे नहीं लगता कि भारती जनता पार्टी के लोग मेरे उपर को यसी जिम्मेदारी सौफेंगे, क्योंकि उनके पास एक से नेता है, बड़े नेता है, हम लो तो पीछे छुट गए हैं उनसे, तो इसके बारे मुझे कोई बाहम नह करने के लिए और सारे सवालों के इतने साफगोई से जवाब देने के लिए, तो ये थे सर्यूराय और चुनाव कुछी समय में एलान हो जाएगा और इसके बाद बड़े दिगज जो हैं चुनावी मैदान में नजर आएंगे और फिर सियासी घटना करम भी तेजी से बदल अरोब परत्यारोब भी सुरू होंगे और हमारी जन्मत यात्रा भी इसी तरह से जारी रहेगी कुलहान सहित जारकंड के तमाम प्रमंडलों में फिलाल हमें इजाजत दीजे हमारा नाम सूरज है और कैमरे के पीछे मेरे सयोगी है विक्की सुप्रिया